नमस्ते प्यारे बच्चों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारी कहानी लेकर आया हूँ और हमारी कहानी का नाम है चैती का स्वेटर। इस कहानी के लेखक हैं धर्मेंद्र सिंह ठाकुर और ये प्यारे प्यारे चित्र बनाए हैं जितेंद्र चौरसिया ने। तो चलिए अपनी कहानी को शुरू करते हैं। आज बहुत ठंड थी, चैती स्वेटर पहन के घूमने निकली। उसका स्वेटर छोटा हो गया था। कांपते हुए चैती ने सूरज को पुकारा, कहाँ गए सूरज मामा, जल्दी आओ ना। सूरज आया, धूप लाया, ठंड कम हो गई। चैती खुश होकर नाचने लगी। इतना नाची कि पसीना छूट गया और धूप तपाने लगी। चैती को इतनी गर्मी लगी कि वह बादल को बुलाने लगी, बादल दादा जल्दी आओ। बादल आया, बारिश लाया, धूप गई और चैती खुशी से नाचने लगी। चैती भीग गई, चारों तरफ कीचड़ था। भीगी चैती को फिर से अपने स्वेटर की याद आई। स्वेटर पहनकर वह घर की ओर भागी। तो बच्चों, आपको कहानी कैसी लगी? अब कुछ प्रश्न देख लेते हैं। चैती का स्वेटर कहानी का नाम क्यों रखा गया? इस नाम के अलावा और क्या नाम हो सकता है? आपको ये सोचकर बताना है क्या नाम आपका हो सकता है। सोचो सोचो। इसके बाद दूसरा प्रश्न लेते हैं। इसका प्रश्न का उत्तर भी आपको देना है। कहानी में ठंड लगने पर चैती ने सूरज मामा को बुलाया था। अगर चैती की जगह आप होते तो आप क्या करते? चलिए बताइए, आपको ये कहानी कैसी लगी? धन्यवाद।